नमस्कार दोस्तों आपका मेरे यूडूब चैंपर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस बीडियो में आपको एक ऐसा नुसका बताने या रहा हूँ साधी पाटी में जाने से 15 मेर्ट पहले बस यसे अपने चेरे पर लगा लें दोस्तों आपके चेरे के दाग दब्बे, काले निसान और काला पन हमेसे अगले दूर हो जाएगा आपका चेरे का भी गोरा चमकदार और सुन्दर बनेगा जी आँ दोस्तों दोस्तों हर इंसान चाहे वो इस्तरी हो या पुरूष सभी सुन्दर दिखना चाते हैं, अपनी तुचा को गोरा बनाना चाते हैं लेकिन कई बार कुछ कारणों से हमारे चेरे पर दाग दब्बे और ज्याईया आते हैं जिसके कारण कई बार आपको सरमिंदी का सामना भी करना पड़ता है क्योंकि लोग आपके चेरे को देखकर दाग दब्बों का मयाग भी उड़ाते हैं इसकी वैसे आपका आत विश्वास भी कमजोर होने लगता है इस भागदोर वरी जीवन सेली और पिर्दूसन जिनका हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा असर पड़ता है वैसे चेरे के दाग दब्बे के लिए कई तरह के क्रीम्स बायार में मिलते हैं पर इनके लगातार प्रयोग से आपकी तुचापर भी बुरा असर पड़ सकता है दाग दब्बे चेरे की सुन्दरता को खराब कर देते हैं हम बहुत कुछ करते हैं पर ये नहीं जाते और किसी ला किसी कारण से बापस आई जाते हैं और चेरे पर ये अपनी निसानी छोड़े आते हैं इससे हमारे चेरे की सुन्दरता खराब हो जाती है और हम मायूस हो जाते हैं इसका इलाज है पर आपको नेमेत रूप से इसे लगाता तीन दिन तक करना होगा इसे लगाता तीन दिन तक करने से आपके चेरे के दाग दब्बे हमेशे हले दूर हो आएंगे तो चलिए दोस्तो जानते हैं क्या इन उसका जो आपके चेरे को गोरा, चमकदार और बेदा बना सकता है दोस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले जुरुत होगी एक खाली कटूरी की आपको यहापर दोस्तो एक खाली कटूरी चाहिए और इस खाली कड्रो में आपको सबसे पहले जो ची लेनी है वो दोस्तो चीनी जो कि आप मेरे बाइद देख रहे हैं दोस्तो चीनी आपको यहाँ पर एक चेमर्स को राबर इसमें एड़ करनी होगी दोस्तो चीनी का इस्तमाल इसने उसके में इसलिए किया गया है क्योंकि चीनी हमारे तुचा के बिलेक एड्स को रिमूब करती है चीनी हमारे तुचा पर स्क्रब की तरह काम करती है जिससे हमारे तुचा के बंद पोर्स खुल लाते हैं और यह हमारे तुचा के अंदर तक जाकत तुचा को गिलोईंग और गिलासिज बनाती है अगली चीज़ आपको लेनी है दोस्तो वो यहाँ पर फेल लवली क्रीम आपको इसमें जरासा फेल लवली क्रीम एड्ट करना दोस्तो घ्यान से देखे हैं सिर्ब इतना सा आपको इसमें फेल लवली क्रीम लेना है दोस्तो फेल लवली क्रीम एक मल्टी विटामिन क्रीम है जो मारी चेरे के लिए काफी अच्छी रहती है और यह मारी चेरे को गोरा बनाती है अब इसके बाद आपको अगली चीज़ लेनी है वो दोस्तो कॉलेट का पेस्ट आपको यहाँ पर सिंपल वाला कॉलेट का पेस्ट फेल लवली क्रीम की बराबरी इसमें एड करना दोस्तो यह तीनों चेरे लेने को आदम दोस्तो आखरी चीज़ जो आपको आती है वो दोस्तो नीवू आपको यहाँ पर एक नीवू लेना है और नीवू को आपको आदा काट लेना है इस तरीकी से दोस्तो नीवू को काटने को आदम है आपको आदा कटा हुआ नीवू का पूरा रहसिस के अंदर निचोड़ देना है दोस्तो नीवू का रहस हमारी तुचा पर बिलीचिंग के तरह काम करता है ये हमारे तुचा से धूल, मिटी, गंदी को सबको भान निकाल लेता है और हमारे तुचा को काफी गोरा चमकदार और बेदाग बनाता है तो दोस्तो आपको इन सारे चीहों को अच्छे से अब मिक्स कर लेना है इस तरीखे से दोस्तों ये आपका अच्छे से यो मिक्स होगे तैयर हो जाएगा आप देख सकते हैं काफी अच्छे से पेश्ट बन चुका है दोस्तों इस पेश्ट को ये लगाने का तरीखा होई है आप जो है पही पही जाने से 15 मिन पहले अपने चेरे को अच्छे से धोगत साफ कर लें और दोस्तो अपने चेरे को पहुँच कर इस पेश्ट को अपने चेरे को उपर इस तरीके से स्क्रब पर दूब लगाएं हलके आतों से आपको गोल-गोल इस पेश्ट का अपने चेरे पर स्क्रब करना दोस्तो जिससे कि आपके तुचा के अंदर तक जाकर आपकी तुचा में गोरापन लाने का काम करेगा साथी आपके तुचा से जितना भी मेल होगा गंदी होगी सबको इसक्रब के द्वारा ये भान निकाल देगा इस तरीके तो दोस्तो कम से 5 मिन तक आपको इसक्रब करते रहना है फिर आपको 10 मिनट के लिए इस पेश्ट को ऐसे लगाओ छोड़ देना है 10 मिनट बाद दोस्तो आपको साथा पानी से अपने चेरे को दोगा साफ कर लेना है इस उपाया को करने से आपके चेरे में तुरंत निकार आएगा और आपका चेरे कावी गुरा चमकदार और बेदाग दिखने लएगा दोस्तो अगर इस मिस्क्यों का प्लागा तक 3 दिन तक कर लेते हैं तो आपके चेरे से जितने भी दाग दब्में काले निसाने सारे हमेशा खिले दूर हैंगे और आपका चेरा हमेशा गुरा चमकदार और खिला खिला देखने लएगा तो दोस्तो आप इस वीडियो को ज्यादा से जादा अपने दोस्तों याँ फेस्वेक और वाटसप पर जोड़ से करें वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जिससे की नएनी वीडियो नेनी जानकारिया आप तक पहुंचते रहे मैं आपके लिए फिल नाम को चैनल वीडियो तब तक के लिए दुस्तों बाई बाई